हाई दोस्तो वेलकम बैक तो माई चैनल आई होप आप सभी लोग सेफ और सेक्यूर होंगे तो दोस्तो लास्ट मेरे आडी वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि मेरी किक जो है वो अटक गई थी वो नीचे नहीं जा रही थी जिस वज़े से कि मेरा बाइक स्टार्ट नहीं हो रहा था तो मैंने अपने एक्सपर्टाइज के हिसाब से जो मेरे पास बिल्कुल नहीं है मैंने क्लाच केसिंग खोल के देखने की कोशिश की कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है द मैंने उन में से कुछ suggestions apply करके देखी दोस्तों मगर कुछ जादा success नहीं मिला तो फिर मैंने सोचा अब last option हमारे पास है कि मैं अपने दोस्त जो की RD mechanic है उनको बुला लेता हूं मैंने उनको आज बुलाया है तो let's see कि क्या problem मिलती है दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अ जो है notifications आती रहेंगी और आप कोई भी मेरा वीडियो मिस नहीं करेंगे thank you so much तो चलिए देखें मेरा दोस्त क्या करने वाला है थाहिवा भी मेरा आप कर मेराप देखेंट मैंचे जिर운 मतलध मेरा रपमेरीग, रवे ऴादिर्ट करेंगे जिए when it's around the line कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 तो दोस्तों मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि क्या प्रॉब्लम है देखिए आपको ये क्रैंक दिख रही है इस क्रैंक में ये कनेक्टिंग डॉड ये क्रैंक में जो यहां पर क्रैंक का वेट था वो निकल के इसकी मुव्मेंट को ब्लॉक कर रहा था जिस वजे से की इंजन रोटेट नहीं कर रहा था और इसी लिए कि स्टक हो गई थी दोस्तो आइम रेली सॉरी कि जब वेट बाहर था तब मैं ये वीडियो बना नहीं पाया और हमने उसको स्कूरू ड्राइवर से वापस अंदर उसकी जगा पे स्लॉट कर दिया है तो ये थी प्रॉब्लम मैंने आज तक नहीं देखा है कि क्रैंक का वेट निकल जाए तो दोस्तो आपने देखा मेरी क्रैंक का वेट बढ़ निकल गया है तो क्रैंक करानी पड़ेगी अच्छा मौका है रडि के इंजिन को सीखने का तो इंजिन खोलेंगे और क्रैंक रिपेर कराएंगे, although मुझे पता नहीं है कि मैं कितने extent तक खोल सकता हूँ, कितने extent तक बंद कर सकता हूँ, मगर मैं सीखने की कोशिश करूँगा, अगर आप लोगों को पता हो कि RD की crank मैं कहां से अच्छे तरीके से रिपेर करा सकता हूँ तो प्लीज मुझे suggestions में बताईएगा, comments में लिखके बताईएगा, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, next वीडियो में RD का इंजन खोलने की कोशिश करूँगा, thank you so much for watching, bye